नमस्कार प्यारे साथियों, मैं संदीप चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार रोजगार विद अंकित पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत शानदार होंगे, आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। प्यारे दोस्तों, बीच में आपकी क्लास थोड़ी सी डिस्टर्ब रही है, 21-22 तारीख के बाद क्लास नहीं हो पाई थी, तो अब आपकी क्लास रेगुलर रहेगी, लगातार चलेगी। बीच में थोड़ी सी प्रॉब्लम रही जिनकी वजह से आपकी क्लास ना हो पाई, ठीक है। तो अभी क्लास को रेगुलर रखेंगे। आ जाओ एक बार आप सभी लोग, और बिल्कुल ये मत सोचो कि सर अब हमारा पेपर से पहले सिलेबस कैसे होगा कैसे नहीं, वो सब मेरी जिम्मेदारी है, मैं कराऊंगा, चाहे कुछ भी करना पड़े, उसके लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़े, कितनी भी किस तरीके से भी करना पड़े, तो वो क्लासें आपकी होंगी, कंप्लीट कोर्स होगा, बिल्कुल भी आप चिंता मत करो। जो आपसे वादा किया है उस वादे पर एकदम खरा उतरेंगे और वो पूरा होगा, ठीक है ना। तो good evening, good evening, good evening, very good evening. <coughs> आ जाओ भाई। तो सभी प्यारे प्यारे दोस्त, प्यारे प्यारे भाई एक बार जल्दी से क्लास में आ जाएंगे। टॉपिक जैसे कि आप देख रहे हैं कि आज पजल पढ़ने वाले हैं हम, यानी पहेली पढ़ने वाले हैं। मैं कहूंगा कि लगभग लगभग बेसिक से ही चीजों को लेकर चलेंगे। बेसिक का मेरा मतलब है कि लगभग ये मानकर एक छोटे से सवालों से ही कि हम लोग बहुत बढ़िया कर पाए, ठीक है ना। तो एक बार थम्स अप करके बताएंगे कि आप तैयार हैं, किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, पजल से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा तो किस तरीके से उसे किया जाएगा, ठीक है ना। चलो आ जाओ भाई, जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से आ जाइए। Very good, very good, very good. तो देखेंगे सभी प्यारे बहन भाई, यहां पर क्वेश्चन को ध्यान से देखो, एक बार क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे और करने की कोशिश करेंगे। क्या आप इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो? क्या आप इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो? ध्यान से देखो एक बार, बहुत शानदार तरीके से। पहले बेसिक से चीजों को समझना बच्चे, ये मत सोचना कि क्वेश्चन ये तो बड़ा है, ऐसे मत सोचना कि सर ये तो बड़ा क्वेश्चन है कैसे कर पाएंगे। बहुत आराम से कर दोगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। हाँ, बहुत आराम से कर रहे हो, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन, ठीक है। तो चलो समझते हैं थोड़ा सा कि क्वेश्चन क्या है। चिराग बैच की क्लास शुरू होंगी क्या? हाँ भैया, चिराग बैच की भी क्लास शुरू होंगी, जब बैच आएगा तो क्लास भी शुरू होंगी। भैया कल से आप अपना बैच खरीद सकते हो, जो चिराग बैच है कल से अपना बैच खरीद सकते हो और जल्दी ही आपकी क्लास भी शुरू हो ही जाएंगी, ठीक है ना। चलो तो ध्यान से समझेंगे किस तरीके से क्वेश्चन की बात कर रहा है, किस तरीके से क्वेश्चन की बात कर रहा है। सबसे पहले इनमें क्वेश्चनों में ये पढ़ते हैं कि क्या क्या चीजें दी गई हैं, है ना। ऐसे समझो क्या क्या चीजें दी गई हैं।
जैसे यहां पर कह रहा है कि 7 मित्र हैं MVKDTJR, ठीक है बच्चे, तो कितने दोस्त हैं ये? 7 दोस्त हैं। आगे की बात ध्यान से समझेंगे। कह रहा है कि विभिन्न कक्षाओं में पढ़ते हैं, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, आठवीं और नौवीं में पढ़ते हैं। कहने का मतलब है कि 7 मित्र हैं, अलग अलग इनकी कक्षाएं हैं। पहले ये समझना है कि भाई किस तरीके से क्या क्या चीजें हैं, ठीक है ना। तो 7 मित्र हैं, अलग अलग कक्षाएं हो गई। सर और क्या दिया गया है, ध्यान से देखें। सर और दिया है उनमें से प्रत्येक का एक पसंदीदा रंग पीला, नीला, लाल, सफेद, काला, हरा और बैगनी है। यानी अब मेरे पास 3 बातें आई बच्चा निकल के। पहली बात मेरे पास निकल के आई इन व्यक्तियों के नाम, दूसरी बात इनकी कक्षा और तीसरी बात इनके कलर। तो किस तरीके से सर जब करूंगा ना तो सबसे पहले एक काम करूंगा कि यहां पर तो लिखूंगा मैं व्यक्ति। सर सबसे पहले मैं यहां पर तो लिखूंगा व्यक्ति, और सर जब मैं व्यक्ति लिख लूंगा ना, सर जब मैं व्यक्ति लिख लूंगा तो यहां पर लिखूंगा उनकी क्लास की वो किस क्लास के व्यक्ति हैं, क्लास ही तो लिखनी थी। और सर जब क्लास लिख लूंगा तो यहां पर उनके रंग लिखूंगा, यानी कि कलर लिखूंगा कि उनके कौन कौन से कलर थे। बेटा जो व्यक्तियों के नाम दे रखे हैं उनको एक बार ऊपर से नीचे एक डिक्टो लाइन में लिख लेंगे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। देखो कैसे, कौन कौन है व्यक्तियों के नाम, 1 2 3 4 5 6 7, MVKDTJR। तो M, आगे मैंने लिखा V, आगे लिखा K, फिर मैंने लिखा D, फिर मैंने लिखा T, फिर मैंने लिखा J और फिर मैंने लिखा R। सही है भाई। यानी कहने का मतलब है MVKDTJR, इस हिसाब से मैंने ये लिख लिए। अब ध्यान से समझो एक एक स्टेप को बेटा, अभी बताऊंगा कि क्या क्वेश्चन यहां से पूछे जा सकते हैं, वो सभी चीजों पर चर्चा करेंगे, लेकिन फिलहाल हम ये देखते हैं कि क्या कह रहा है ये। जैसे क्वेश्चन यहां पर कह रहा है कि जे को लाल रंग पसंद है और वह 5वीं कक्षा में पढ़ता है। बात समझ में आ रही है? जे के बारे में दो बातें बोली गई हैं बच्चों। पहली बात बोली गई है कि जे लाल रंग पसंद करता है और 5वीं कक्षा में पढ़ता है। तो भैया जे के सामने लाल रंग लिख दो।
रंग के नीचे ही रंग लिखना है, कभी क्लास के नीचे रंग लिख दो। और पांचवी कक्षा में पढ़ता है। उसने बोला है कि जे को लाल रंग पसंद है और पांचवी कक्षा में पढ़ता है। बोलो इस पॉइंट में किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है। आगे समझो, आगे कह रहा है कि आर को बैगनी रंग पसंद है, बहुत अच्छी बात है। तो आर के सामने कौन सा रंग आ जाएगा? बैगनी रंग आ जाएगा। आर के सामने बैगनी रंग आ जाएगा। और कह रहा है कि और तीसरी कक्षा में पढ़ता है। कह रहा है कि और तीसरी कक्षा, तो आर बैगनी आ गया और कक्षा कौन सी आ गई प्यारे दोस्तों? कक्षा तीसरी आ गई। बात आ रही है समझ में? कौन सी क्लास आ गई? तीसरी क्लास आ गई। एक एक स्टेप हमको आराम से ही लेना है, ठीक है। आगे समझो, आगे क्वेश्चन कर रहा है एम आठवीं कक्षा में पढ़ता है, तो एम के सामने कौन सी कक्षा आ जाएगी? आठवीं कक्षा आ जाएगी। आठवीं क्लास में पढ़ता है, उसे ना हरा पसंद है ना पीला। बेटा जो चीजें पसंद होती हैं उन्हें बराबर में लिख देते हैं कि भाई इसे पसंद है, लेकिन ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि एम आठवीं कक्षा में पढ़ता है पर उसे ना हरा पसंद है ना पीला पसंद है। तो यानी कि एक काम करो, इस बात को ना एम के सामने sir does not equal to में डाल दो। देखो जिन बातों के लिए मना होगी वो डज not equal to ही होता है। यानी अगर ये हरा और पीले के लिए मना कर रहा है तो यहां पर मैंने कहा कि भाई ना तो हरा आ सकता है एम के सामने और ना पीला आ सकता। सर ये बात क्यों लिख रहे हैं हम बेटा? क्योंकि हमको आगे जाकर एक हिंट मिले कि जो चीजें ये ना वो यहां पर नहीं आ सकती किसी भी कीमत पे। अब कलर हो या क्लास हो, जिसके लिए मना कर देना उसे लेफ्ट में रख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है भैया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आगे समझो, आगे समझो, आगे क्या कह रहा है। तो आगे क्वेश्चन कह रहा है कि के को सफेद रंग पसंद है, यानी के के सामने कौन सा रंग आएगा? के के सामने सफेद रंग आएगा। कह रहा है कि के को सफेद रंग पसंद है, बहुत अच्छी बात है। कह रहा है ना तो सातवीं क्लास में पढ़ता है ना चौथी में, ना सातवीं में पढ़ता है ना चौथी में, तो के के सामने डज not equal to डाल दो कि ना तो के के सामने सातवीं क्लास आ पाएगी और ना ही चौथी क्लास आ पाएगी। बात आ रही है समझ में? यानी डज not equal to में जाएंगी जितनी भी बातें ऐसी होंगी कि जो हो ही नहीं सकता, नेगेटिव बातें हैं, वो डज not equal to में जाएंगी। आगे क्वेश्चन कह रहा है कि डी छठी कक्षा में पढ़ता है, तो डी कौन सी में पढ़ता है भैया? छठी कक्षा में पढ़ता है। कह रहा है उसे काला रंग पसंद है, तो भैया डी के सामने छठी कक्षा हो गई और काला रंग पसंद हो गया, यहां पर काला आ गया।
आगे कह रहा है कि टी चौथी कक्षा में नहीं पढ़ता है, तो टी चौथी में नहीं पढ़ता तो T does not equal to क्या बेटा, T does not equal to 4 मेरे भाई। अगर ये कहता कि टी चौथी कक्षा में पढ़ता है तो मैं टी के सामने चौथी कक्षा यहां लिखता, लेकिन वो कह रहा है नहीं पढ़ता है तो मैंने इसे डज not equal to में डाल दिया। जितने लोग कह रहे हैं भैया बना लिया अब सवाल दिखाओ, भाई कोई दिक्कत नहीं है, पहले पहले बना लो, कोई दिक्कत नहीं आ रही है, तो थोड़ा सा टाइम लगाओ, एक दो क्वेश्चन के बाद मैं आपको क्वेश्चन भी दिखाऊंगा, सारी चीजें होंगी। आगे देखो, वी को हरा रंग पसंद नहीं है, वी को हरा रंग पसंद नहीं है तो V does not equal to क्या भैया, हरा यहां आएगा। अब ध्यान से देखो, अब ध्यान से देखो, आप कह रहे थे ना कि भैया क्वेश्चन लाओ क्वेश्चन लाओ, ये जितनी भी खाली स्थान दिखाई दे रहे हैं ना, ये आपके क्वेश्चन के आंसर ही हैं। अगर आपने ये मेरे हिसाब से सेट कर दिए तो आपने सही किया है। जैसे मैं ये कह रहा हूं कि अगर एम के सामने क्लास तो 8 है तो ये तो क्वेश्चन नहीं बने, क्योंकि बात तो उसने खुद दी है, लेकिन एम के सामने रंग का स्थान खाली है तो ये पूछ सकता है कि एम को कौन सा रंग पसंद है। वी की क्लास भी पूछ सकता है, रंग भी पूछ सकता है, के की क्लास पूछ सकता है, टी की क्लास पूछ सकता है, रंग पूछ सकता है। ये जितने भी रिक्त स्थान दिखाई दे रहे हैं, खाली स्थान दिखाई दे रहे हैं, वो सभी की सभी आपके प्रश्न के उत्तर हैं बेटा, यानी क्वेश्चन है वो। तो आप देखते हैं कितने लोगों ने कैसे करेंगे। अब सुनो, जितने बच्चों ने कभी टॉपिक नहीं पढ़ा है वो ध्यान से सुनेंगे मेरे सभी भाई बहन कि हमें ना ऐसे केस में जो करना है ना, तो ऐसे केस में जो करना है वो ये करना है कि ये देखो कि इधर side does not equal to में क्या है। तो डज not equal to में ध्यान से देखो तो ये जो हरा है ना, तो हरा यहां आ सकता, भाई डज not equal to का मतलब मना हो रही है, ये हरा यहां नहीं आ सकता, हरा यहां भी नहीं आ सकता, तो हरा के लिए केवल एक स्थान बचा और वो स्थान ये वाला बचा। बात आई समझ में? डज not equal to का खेल है कि बहुत आराम से मैं इसे कर पा रहा हूं। सर जैसे कि अब ये पीला है तो सर पीला तो ऊपर आ ही नहीं सकता है क्योंकि ये डज not equal to में है ऊपर, तो पीला कहाँ आएगा, यहां आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। सर अब एक कलर ही तो बच गया, कौन सा कलर बच गया सर? जो कलर बचा है, जो कलर बचा है वो बचा है पीला, नीला, लाल, सफेद, काला, हरा, बैगनी। तो बैगनी, काला, पीला, नीला, नीला बचा है ना, नीला ही तो बचा है, पीला नीला बच्चे, नीला बचा है, नीला भी कहीं नहीं आया तो नीला को यहां लिख दो, और कोई स्थान भी शेष नहीं है, केवल एक स्थान बचा है, एक कलर बचा है, तो वो वहां आएगा ही आएगा, ठीक है ना। चलो तो ध्यान से समझो। अब आ जाओ एक बार क्लासों पर की क्लासें क्या है। तो मैंने क्या कहा, मैंने कहा 4 ना यहां आ सकती, डज not equal to में है, 4 ना यहां आ सकती, डज not equal to में है, तो 4 कहां आएगी, यहां आएगी। सर यहां 7 नहीं आ सकती, डज not equal to में 7, तो 7 यहां आएगी। सर बचा कौन, 9, सर 9 को यहां लिख दो। एक बार थम्स अप ठोक के बताओ ईमानदारी से कितने लोगों ने परफेक्ट यही बनाया है, और अगर नहीं बनाया है तो इतना समझ में आ गया है कि अब आप मुझसे वादा कर सकते हैं, वादा कर सकते हैं कि हाँ भैया मैं कर दूंगा। बहुत बढ़िया। राजपूत जी कह रहे हैं रीजनिंग के बैच के लिए चिराग में, अच्छा चिराग बैच के लिए, हाँ भैया चिराग बैच नोटिफिकेशन आपका लोगों का मतलब आया था, तब हमने भी बैच को जल्दी ही बनाया। कल से आपके रजिस्ट्रेशन चालू हो जाएंगे, 20% की अभी छूट भी चल रही, तो आप बैच ले लीजिए। पूरी टीम जबरदस्त तरीके से उसमें पढ़ाएगी, ठीक है ना, बहुत शानदार तरीके से, ठीक है भाई। चलो हाँ, मेरी क्लास 9 बजे रहेगी उसमें, सुबह सुबह 9 बजे रहेगी, ठीक है मेरे भाई। चलो बहुत सुंदर, कर पाओगे, बहुत बढ़िया। अब हल्का सा एक लेवल बढ़ाते हैं, है ना, अगले क्वेश्चन में थोड़ा सा एक स्टेप बढ़ाते हैं। तो यहां से कितने भी क्वेश्चन पूछ ले आप उन्हें कर पाओगे, लेकिन बशर्ते आपका डायग्राम सही बनना चाहिए। डायग्राम सही बना तो आप बहुत बढ़िया कर जाओगे, ठीक है। तो सर और इस क्वेश्चन को अब ध्यान से देखो, इस क्वेश्चन को अब ध्यान से देखो, बनाओ जल्दी से बनाओ एक बार, कैसे कैसे आप इसे बना पाओगे प्यारे दोस्तों। बहुत शानदार क्वेश्चन है ये भी बहुत शानदार क्वेश्चन है। तो बनाओ एक बार जल्दी से, कैसे बना पाओगे, स्क्रीनशॉट लो जल्दी से इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट लो इसका, और मैं देखता हूं कितने लोग बना पाते हैं। बनाओ जल्दी, बनाओ जल्दी से, कैसे बनाओगे। देखो मैं एक दो क्वेश्चन अभी और सिखाता हूं, क्योंकि अभी हो सकता है जो लोग थोड़े से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं, मतलब उन लोगों को लगता है कि मैं तो कर सकता हूं, वो कोशिश करते रहो, और बाकी मैं भी साथ के साथ ले रहा हूं, ध्यान से देखना। भैया इन्हें पढ़ने में तो टाइम लगेगा। हाँ देखो टाइम तो लगेगा, लेकिन आप इनको, मैं एक आपको एक सलाह देता हूं, इनको क्वेश्चन को एक बार में पहले पूरा नहीं पढ़ना है। ऐसे नहीं है कि आप आए और पूरा का पूरा पढ़ रहे हैं, क्योंकि बच्चे पूरा पढ़ के आपको कुछ नहीं मिलेगा इसमें। आपका मन करेगा कि यार एक बार दोबारा पढ़ लूं, लेकिन मिलेगा तुम्हें दोबारा में भी कुछ ना। तो कहने का मतलब यह है ऐसे क्वेश्चनों को पूरा नहीं पढ़ना, स्टेप टू स्टेप चलना है, जो बोलता जा रहा है उसे स्टेप टू स्टेप लेते चलना है। बात आ रही समझ में? ध्यान से सुनो। यानी मैंने क्या कहा, मैंने कहा 6 दोस्त हैं, दीपक, वरुण, अनिल, नीलेश, राजेश और सिद्धार्थ, है ना। तो पहले एक काम कर लो, पहले अगर ये 6 दोस्त है ना, तो यहां पर इन दोस्तों के नाम लिख लो, यानी कि मैंने यहां पर लिख दिए ये व्यक्ति।
तो मैंने यहां पर ये व्यक्ति लिख दिए, और प्यारे दोस्तों जो व्यक्ति है ना, जो व्यक्ति है, इन सभी व्यक्तियों के नाम एक क्रम में रख लो। कैसे? नाम है दीपक, वरुण, अनिल, नीलेश। दीपक, वरुण, अनिल, नीलेश, और कौन है भैया जी? और है तुम्हारा राजेश और सिद्धार्थ। तो यहां मैंने लिख दिया राजेश और मैंने लिख दिया सिद्धार्थ। ठीक है भाई। अब मैंने कहा कि ये इस प्रकार से हो गई ये चीज, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई। व्यक्तियों के अलावा और क्या दिया है? कह रहा है कि ये जो व्यक्ति हैं, आगे क्वेश्चन ये कह रहा है कि इंजीनियरिंग की 6 अलग अलग विशेषज्ञता, यानी कि इनके अपने अपने कोर्स हैं सबके, यानी यहां पर हो गए इन व्यक्तियों के कोर्स, सबके अपने अपने कोर्स हैं। अब देखते हैं क्या क्या कोर्स हैं। आगे कह रहा है जैसे ये गैटलर्जी नहीं है, ये है मेटलर्जी, ठीक है। तो ये हो गया metallurgy, telecommunication, software, mechanical, electrical और हार्डवेयर में पढ़ते हैं, जरूरी नहीं इसी क्रम में। प्रत्येक को हॉकी, क्रिकेट, देखो ये खेल पसंद है इनको, यानी ये खेल के नाम लिख रहे हैं। तो यहां पर एक काम करते हैं, यहां पर लिख लेते हैं खेल की इन लोगों को खेल भी पसंद है, तो यहां पर मैंने खेल लिख दिए। अब वही बात है कि हम स्टेप टू स्टेप चलेंगे और क्वेश्चन को करते चले जाएंगे, बहुत आराम से क्वेश्चन हो जाएगा। देखो कैसे, जैसे क्वेश्चन ने कहा, यहां से पढ़ो इसे, नीलेश हार्डवेयर नहीं पढ़ता है। सुनो ध्यान से, कह रहा है नीलेश हार्डवेयर नहीं पढ़ता है, तो एक काम करो, नीलेश के बराबर में डज not equal to पर जाओ और यहां लिख दो कि नीलेश भाई साहब आप हार्डवेयर नहीं पढ़ते हैं। तो यहां आ गया कि नीलेश हार्डवेयर नहीं पढ़ता है, ठीक है। कह रहा है कि राजेश सॉफ्टवेयर पढ़ता है, पढ़ता है, तो इसे पूरे कर दो कि राजेश सॉफ्टवेयर पढ़ता है, और राजेश अगर पढ़ता है तो राजेश के आगे लिख दो कि राजेश सॉफ्टवेयर पढ़ता है, तो राजेश के आगे मैंने सॉफ्टवेयर लिख दिया, ठीक है भैया।
आगे कह रहा है कि और उसे हॉकी पसंद है। वेरी गुड, राजेश सॉफ्टवेयर पढ़ता है और उसे हॉकी पसंद है, तो राजेश के सामने सॉफ्टवेयर भी है और यहां पर हॉकी, और लिख दो कि राजेश सॉफ्टवेयर भी पढ़ता है और उसे हॉकी भी पसंद है। क्वेश्चन आगे कह रहा है कि अनिल को तैराकी पसंद है और वह हार्डवेयर नहीं पढ़ता है, यानी अनिल को तैराकी पसंद है। समझो भाई ध्यान से, भैया इन कमेंटों को देख लो। अनिल को तैराकी पसंद है तो अनिल का खेल कौन सा हो गया? अनिल का खेल हो गया तैराकी, अनिल का खेल हो गया तैराकी। और क्वेश्चन कह रहा है अनिल को तैराकी पसंद है पर वह हार्डवेयर नहीं पढ़ता है, तो अनिल के सामने क्या आएगा? तैराकी तो पसंद है पर हार्डवेयर नहीं पढ़ता, तो डज not equal to क्या बच्चों? हार्डवेयर। ठीक है मेरे भाई, यहां हार्डवेयर आ गया। बताओ बात क्लियर है? बताओ बात क्लियर है कि नहीं है? आगे समझो, आगे समझो क्वेश्चन को। कह रहा है जिसे फुटबॉल पसंद है वह इलेक्ट्रॉनिक पढ़ता है, जिसे फुटबॉल पसंद है वह इलेक्ट्रिकल पढ़ता है। इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक कोई दिक्कत नहीं है, एक ही चीज है। यहाँ इलेक्ट्रिकल है ना, ये इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक कोई दिक्कत नहीं है, एक ही है। तो यानी जिसे फुटबॉल पसंद है वह इलेक्ट्रॉनिक पढ़ता है। तो एक काम करो, एक काम करो, क्या कहा था इसने, दोबारा से जाओ इस बात पे। इसने कहा जिसे फुटबॉल पसंद है। अब मुझे तो नहीं पता फुटबॉल किसे पसंद है, लेकिन ऐसे लिखो कि जहां फुटबॉल आएगा उसके बराबर में इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक आएगा। बात आ रही है समझ में? जहां भी फुटबॉल आएगा उसके बराबर में इलेक्ट्रिकल आ जाएगा। बात क्लियर है? तो मैंने वो हिंट के तौर पर अलग लिख लिया है क्योंकि अभी इसके बारे में कुछ पता नहीं है। ये इन क्वेश्चनों को करने का तरीका है, बहुत अच्छा तरीका है क्वेश्चन को करने का, बहुत शानदार तरीके से, इससे आसान नहीं हो सकता इसमें। आगे क्वेश्चन कह रहा है सिद्धार्थ मैकेनिकल पढ़ता है। सिद्धार्थ, देखो ये सिद्धार्थ है और सिद्धार्थ क्या पढ़ता है? मैकेनिकल पढ़ता है। तो सिद्धार्थ के आगे मैंने मैकेनिकल लिख दिया। सिद्धार्थ मैकेनिकल पढ़ता है और उसे टेनिस पसंद नहीं है। कह रहा है सिद्धार्थ मैकेनिकल पढ़ता है और उसे टेनिस पसंद नहीं है, तो सिद्धार्थ के आगे यहां डज not equal to में लिख दो कि यहां पर टेनिस नहीं आ सकता, यहां पर टेनिस नहीं आ सकता। बात आ रही है ना समझ में? आगे समझो चीज को क्या है।
जिसे बैडमिंटन पसंद है वह टेलीकम्युनिकेशन पढ़ता है। इस बात को भी अलग लिखो कि जिसे बैडमिंटन पसंद है, यानी कि जिसे बैडमिंटन पसंद है वह क्या क्या पढ़ता है? टेलीकम्युनिकेशन पढ़ता है, टेलीकम्युनिकेशन पढ़ता है। ठीक है भैया, चलो आगे समझते हैं। धर्मेंद्र मेरे भाई कल से होगी आपकी क्लास, वीडियो वाली भी कल से शुरू हो जाएगी, ठीक है, कल होगी वो। दीपक और वरुण को बैडमिंटन पसंद नहीं है, दीपक और वरुण को बैडमिंटन पसंद नहीं है, तो दीपक के सामने डज not equal to में कौन जाएगा? दीपक के सामने डज not equal to में कौन जाएगा? बैडमिंटन जाएगा। दीपक के सामने डज not equal to में बैडमिंटन जाएगा और वरुण के सामने भी डज not equal to में बैडमिंटन जाएगा। क्यों जा रहा है ये? क्यों जा रहा है? क्योंकि उसने साफ साफ बोला है कि भैया, उसने साफ साफ बोला है कि दीपक और वरुण को बैडमिंटन पसंद नहीं है। ठीक है, आगे समझो। आगे कह रहा है दीपक को टेनिस पसंद नहीं है, तो यानी यहां पर आ जाएगा दीपक को टेनिस पसंद नहीं है, इसका मतलब दीपक को टेनिस भी पसंद नहीं है। बैडमिंटन तो पसंद था ही नहीं इसे, और टेनिस भी पसंद नहीं है, टेनिस भी पसंद नहीं है। बोलो क्लियर है इतनी बात? आगे समझो ध्यान से, आगे क्या कह रहा है, आगे क्वेश्चन को ध्यान से समझो। अब जितने बच्चे सोच रहे हैं कि भैया हमारे क्वेश्चनों के यहां से आंसर क्या बनते, तो मेरे दोस्त मेरे भाई, ये जितने भी रिक्त स्थान है ना, ये सभी के सभी आपके क्वेश्चन है, क्योंकि आप इनको अब अगर भरोगे तो आपको यहां से सोचना पड़ेगा। आओ लगाते हैं थोड़ा सा दिमाग और देखते हैं कि सबसे पहले कौन सी हिंट है, क्योंकि जो यहां पर थोड़ा सा दिमाग लगा जाएगा, हिंट के साथ खेल जाएगा, वो क्वेश्चन का आंसर दे देगा, नहीं तो फिर नहीं कर पाएगा। चेक कर लो, आ जाओ कैसे करते। सबसे पहले डज not equal to में एक चीज देखो, सबसे पहले डज not equal to में एक चीज देखो, और वो चीज ये है कि बैडमिंटन एक ऐसा खेल है जो यहां भी मना हुआ है, यानी दीपक के सामने बैडमिंटन नहीं आ सकता। डज not equal to का मतलब सदैव ये होता है कि वो चीज यहां नहीं आ सकती। और बच्चे वरुण के सामने भी बैडमिंटन नहीं आ सकता। तो बैडमिंटन के लिए केवल मेरे पास जो बचे हैं वो मेरे पास बचे हैं केवल और केवल दो ऑप्शन, या तो यहां आएगा सिद्धार्थ पर या आएगा नीलेश पर। सर सिद्धार्थ पर तो बैडमिंटन, सर पर तो बैडमिंटन नहीं आ सकता सर, सिद्धार्थ पर तो बैडमिंटन नहीं आ सकता, क्योंकि अगर सिद्धार्थ पर बैडमिंटन लिखूंगा तो बैडमिंटन का संबंध तो टेलीकम्युनिकेशन से था और यहां पर तो मैकेनिकल लिख चुका है, तो इसका मतलब कहां आएगा बैडमिंटन? बैडमिंटन आएगा नीलेश पर। यहां पर मैंने बैडमिंटन रख दिया और अगर यहां बैडमिंटन है तो बैडमिंटन के बराबर में टेलीकम्युनिकेशन आएगा। ये बात हम भी जानते हैं और आप भी जानते हैं, सही है भाई। आगे ध्यान से समझेंगे तो आगे यहां पर अब ध्यान से समझो कि अगला पॉइंट क्या है। सर अगर मैं आपसे टेनिस की बात करूं तो सर टेनिस ना तो ऊपर आ सकता, सर दीपक के सामने टेनिस नहीं आ सकता, सर दीपक के सामने टेनिस नहीं आ सकता क्योंकि यहां टेनिस की मना हो रही है। सर टेनिस तो सिद्धार्थ के सामने भी नहीं आ सकता क्योंकि यहां भी मना हो रही है, हाँ या ना? तो सर टेनिस कहाँ आएगा? सर टेनिस आएगा वरुण के आगे, सर टेनिस आएगा, सर टेनिस आएगा वरुण के आगे। बोलो क्या ये बात क्लियर है? और सर मैं बहुत अच्छी तरीके से जानता हूं कि जिस हिसाब से बैडमिंटन और टेली कम्युनिकेशन एक साथ थे, उसी हिसाब से फुटबॉल और इलेक्ट्रिकल भी एक साथ हैं, फुटबॉल और इलेक्ट्रिकल भी एक साथ हैं। तो मैंने क्या कहा? मैंने कहा कि फुटबॉल और इलेक्ट्रिकल कहाँ आएंगे? सर यहाँ फुटबॉल तो नहीं रख सकता हूं ना, क्योंकि यहाँ तो मैकेनिकल लिख रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि फुटबॉल कहाँ आएगा? सर सबसे ऊपर आएगा। और सर अगर फुटबॉल सबसे ऊपर आएगा तो यहाँ पर इसके बराबर में इलेक्ट्रिकल आएगा। बच्चों इससे आसान तरीका, ये मैं मानता हूं कि थोड़ा सा बड़ा है टॉपिक, थोड़ा है ना, थोड़ा मेहनत तो लगती है, लेकिन हकीकत बता रहा हूं इससे आसान तरीका इसे पढ़ाने का नहीं है। बहुत आसान तरीका है, this is best, ये सबसे बेस्ट है, इससे आसान नहीं हो सकता। अब सारे खेल आ गए, फुटबॉल, टेनिस, तैराकी, बैडमिंटन, हॉकी, और कौन सा खेल था मेरे पास? मेरे पास था, मेरे पास खेलते हॉकी, क्रिकेट, तो क्रिकेट बच गया, क्रिकेट यहां पर आ जाएगा क्योंकि और कोई स्थान भी शेष नहीं है, तो यहां पर क्रिकेट आ जाएगा। सर अभी ये दोनों और बच रहे हैं, तो सर हमें पता है अनिल के सामने हार्डवेयर नहीं आ सकता। सर हमें पता है अनिल के सामने हार्डवेयर नहीं आ सकता क्योंकि अनिल के सामने हार्डवेयर की मना हो रही, डज not equal to में है, तो कहां जाऊंगा, कहां जाऊंगा मैं? अनिल के पास यहां आ जाऊंगा। और बच्चे सॉरी यहां अनिल का नाम लिख दिया मैंने, यहां पर आ जाएगा तुम्हारा हार्डवेयर। अनिल के मतलब वरुण के आगे कौन आ जाएगा? हार्डवेयर आ जाएगा, क्योंकि अनिल के लिए तो हार्डवेयर की मना थी। और सर बच कौन गया? मेटलर्जी। सर उसे आप यहां रख दो और क्वेश्चन एकदम फिनिश हो चुका है, एकदम फिनिश। भाई एक बार थम्स अप करके बताओ क्या ये क्वेश्चन एकदम समझ में आया?
अब बच्चे कह रहे हैं सर ये तो बहुत लेंथी क्वेश्चन है। मेरे भाई अगर इतना लेंथी क्वेश्चन आता है ना तो कई बार आयोग क्या करता है, इस क्वेश्चन से रिलेटेड कम से कम 3 क्वेश्चन या ज्यादा से ज्यादा 5 क्वेश्चन तक पूछ लेता है। क्योंकि मैं तो यही कह रहा हूं ना भाई, एक क्वेश्चन अगर इतने से पूछेगा तो इसमें तो बहुत टाइम लग जाएगा, लेकिन एग्जामिनर को भी पता है कि टाइम टेकिंग क्वेश्चन है, तो फिर टाइम टेकिंग है तो उसमें वो 3 कम से कम और ज्यादा से ज्यादा 5 तक वो दे देता है। सही है ना? तो मुझे अभी फिलहाल आप लोग ये बताओ, क्या ये क्वेश्चन आपको टाइम टेकिंग है, सब कुछ है, लेकिन सच सच ये बताओ क्या समझ में आ रहा है? बताओ भाई, मुझे एक बात बताओ कि क्या समझ में तो आ रहा है ना? बस तो समझ में ही आना चाहिए, दिक्कत मत लो, सब कुछ समझ में आएगा आपको, सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है ना? Very good very good very good, बहुत बढ़िया। तो चलो एक बार एक और क्वेश्चन देखें इसी से रिलेटेड, एक क्वेश्चन और देखते हैं फिर कितना कर पाते हो आप लोग। चलो तो एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को, ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को कि ये क्वेश्चन क्या है। ध्यान से देखो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है कि PQRSTUV 7 professor हैं। मेरी बात ध्यान से सुनना, मेरी बात ध्यान से सुनना। एक काम करना कि पहले इन प्रोफेसर के नाम मत लिखना इस बार, सर इस बार नाम मत लिखना है ऐसे। दोबारा से सुनो मैं आपको क्या बता रहा हूं। कह रहा है इनमें से प्रत्येक एक भिन्न भिन्न विषय पढ़ाता है, यानी सभी लोग अलग अलग विषय पढ़ाते हैं। कह रहा है भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, अंग्रेजी, गणित, अर्थशास्त्र और भूगोल पर जरूरी नहीं इसी क्रम में। ठीक है मेरे भाई, आगे समझो। इनमें से प्रत्येक सोमवार से रविवार तक सप्ताह के एक दिन पढ़ाया जाता है। देखो अब यहां पर आप लोगों को पहले सप्ताह के नाम लिखने हैं। क्या कहा मैंने? आप लोगों को सर्वप्रथम सप्ताह के नाम लिखने, यानी यहां पर व्यक्ति क्यों नहीं लिख रहा हूं? देखो पहले मैंने व्यक्ति लिखे थे, हमेशा पहले व्यक्ति लिखते हैं। जब कभी भी सप्ताह के नाम या महीनों के नाम आएंगे तो पहले उनका नाम लिखना है। मेरी बात दोबारा से सुनो, मैंने कहा कि सबसे पहले आपको इनके स्थान पर सप्ताह के नाम लिखने। सर क्या उनको लिखूंगा पहले तो क्वेश्चन हो नहीं पाएगा? देखो हो तो जाएगा, लेकिन समय ज्यादा लगेगा और समय का ही खेल है सारे का सारा। तो मैंने कहा भाई सप्ताह लिख लो। सप्ताह कब से शुरू हुए हैं मेरे भाई? सप्ताह शुरू हुए हैं सोमवार से रविवार तक। तो यानी यहां पर आएगा सोमवार, सोमवार के बाद आएगा मंगल, मंगल के बाद आएगा बुधवार, फिर आएगा गुरुवार, फिर आएगा शुक्रवार, फिर आएगा शनिवार, फिर आएगा रविवार। ठीक है भाई, यानी कि मैंने यहां पर इस तरीके से इन सब के नाम लिख लिए हैं। अब आगे की कहानी को ध्यान से समझो कि आगे की कहानी क्या है। अब देखते हैं किस तरीके से क्वेश्चन पूछ रहा है। सर ये तो हो गए दिनों के नाम, सर यहां पर आ जाएंगे भी प्रोफेसर और वो, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, शुक्रवार को आर जीव विज्ञान पढ़ाता है। शुक्रवार कंप्लीट हो गया कि नहीं? मैंने कहा शुक्रवार को आर जीव विज्ञान पढ़ाता है, तो इसका मतलब है शुक्रवार को आर पढ़ा रहा है। सर शुक्रवार को आर पढ़ा रहा है और क्या पढ़ा रहा है? जीव विज्ञान पढ़ा रहा है, जीव विज्ञान पढ़ा रहा है। शुक्रवार को आर पढ़ा रहा है, जीव विज्ञान पढ़ा रहा है। क्वेश्चन को आगे समझो। प्रोफेसर जिस दिन भौतिक विज्ञान पढ़ाते हैं उसके पूर्व दिवस पर क्यों गणित पढ़ाते हैं? यानी मुझे ये नहीं पता कि भौतिक विज्ञान कब चलती है, लेकिन ऐसे समझो बच्चे, उसने कहा है प्रोफेसर जिस दिन भौतिक विज्ञान पढ़ाते हैं, यानी आप हिंट के तौर पर यह देखो कि जिस दिन भी भौतिक विज्ञान की क्लास चलती है, कह रहा है जिस दिन भी भौतिक विज्ञान की क्लास चलती है, तो क्वेश्चन कह रहा है उसके पूर्व दिवस पर, पूर्व दिवस का मतलब होता है उसके पहले दिन पर, यानी उससे एक दिन पहले। तो क्वेश्चन कह रहा है कि प्रोफेसर जिस दिन भौतिक विज्ञान पढ़ाते हैं उसके पूर्व दिवस पर क्यों गणित पढ़ाते हैं? यानी कहने का मतलब भौतिक विज्ञान से पहले दिन जो चलता है वो गणित चलता है, वो गणित चलता है। और सर गणित कौन पढ़ाते हैं? सर गणित क्यों पढ़ाते हैं? सर गणित कौन पढ़ाते हैं? गणित क्यों पढ़ाते हैं? ठीक है भाई, आगे समझेंगे। कह रहा है कि वी रविवार को पढ़ाते हैं, कह रहा है कि वी रविवार को पढ़ाते हैं, तो रविवार को कौन पढ़ाता है? वी पढ़ाता है। रविवार को कौन पढ़ाता है? वी पढ़ाता है। कह रहा है किंतु वह रसायन विज्ञान या अंग्रेजी नहीं पढ़ाते, किंतु वह रसायन विज्ञान या अंग्रेजी नहीं पढ़ाते। तो यहां पर लिख दो ना तो रसायन विज्ञान आएगा, वी के सामने ना तो रसायन विज्ञान आएगा और ना क्या आएगा, ना ही अंग्रेजी आएगी। बात आ रही है समझ में? ना तो रसायन विज्ञान आएगा मैंने कहा ना तो रसायन विज्ञान आएगा और ना ही अंग्रेजी आएगी। उम्मीद करता हूं इतनी बात आपको समझ में आई होगी। क्वेश्चन आ कह रहा है यू जिस दिन पढ़ाते हैं उसके पहले दिन एस अर्थशास्त्र पढ़ाते हैं। तो यू जिस दिन पढ़ाते हैं ना, यू और यू से पहले दिन क्या चलता है? अर्थशास्त्र चलता है। और अर्थशास्त्र को कौन पढ़ाता है? अर्थशास्त्र को एस पढ़ाता है। अर्थशास्त्र को एस पढ़ाता है। बोलो क्या ये बात क्लियर है दोस्तों? इतनी बात उम्मीद कर रहा हूं आप सबको समझ में आई होगी, ठीक है ना। चलो अब आगे की कहानी पर चलते हैं। आगे की कहानी क्या है, क्या कंडीशन है, तो अब देखते हैं यहां से ध्यान से क्वेश्चन कैसे बन सकता है। मुझे सबसे पहले एक बात बताओ कि गणित कहां आ सकता है? गणित कहां आ सकता है? प्रोफेसर जिस दिन भौतिक विज्ञान पढ़ाते हैं उसके पहले दिन क्यों गणित पढ़ाते हैं? वी रविवार को पढ़ाते हैं, किंतु अंग्रेजी या रसायन शास्त्र नहीं पढ़ाते हैं। तो देखो भाई ध्यान से, मुझे एक बात बताओ कि यहां पर रसायन शास्त्र या अंग्रेजी नहीं आ सकता, हाँ या ना? कितने लोगों ने किया भाई, एक बार थम्स अप करके बताओ कितने लोगों ने किया है। और आगे की कहानी क्या कह रहा है सर, यहां तो वी पढ़ा रहा है, यहां आर पढ़ा रहा है। मुझे एक बात बताओ, ये जो यू है ये कहां पढ़ा सकता है सर? या फिर ऐसे देखो कि गणित कहां पढ़ाया जा सकता है सर? गणित सोमवार को पढ़ाया जा सकता है या मंगल को, बुध को, बृहस्पतिवार को, कहीं भी पढ़ाया जा सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इस चीज में। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई, बहुत शानदार। तो ध्यान से सोचो, एक बात बताओ मुझे, एक बात बताओ मुझे कि अगर मैं आप लोगों से बोलूं, कि ये अब तक मेरे पास कितने विषय हैं टोटल? 1 2 3 4 5 6 7 विषय हैं, 7 विषय हैं। जिन विषयों में से गणित और भौतिक, गणित और भौतिक कहीं भी आ सकते हैं, रसायन विज्ञान और अंग्रेजी यहां नहीं आ सकता। तो कुल मिलाकर मुझे एक बात बताओ, अगर मैं पूरे स्टेप की बात करूं तो कहां से हिंट ले सकता हूं बताओ? अगर मैं पूरे स्टेप की बात करूं तो कहां से हिंट ले सकता हूं ये बता दो जल्दी से, जल्दी से बताओ। इस पूरे क्वेश्चन में से कहां से मैं हिंट लूं कि क्वेश्चन बहुत आसानी से हो जाए, बहुत बढ़िया तरीके से सॉल्व हो जाए। वी रविवार को पढ़ाते हैं किंतु वह रसायन विज्ञान या अंग्रेजी नहीं पढ़ाते। यू जिस दिन पढ़ाते हैं उसके पहले दिन एस अर्थशास्त्र पढ़ाते हैं। यू जिस दिन पढ़ाते हैं उसके पहले दिन एस अर्थशास्त्र पढ़ाते हैं।
चलो बहुत बढ़िया। अब ध्यान से समझो, अगर मान के चलो कि मैं सोमवार को इस वाली लाइन को ले लूं और यहां पर कहूं कि यहां पर क्यू पढ़ाएंगे और सोमवार को गणित चलेगा, ध्यान से समझना। और गणित के तुरंत बाद क्या चलता है? भौतिक चलता है, तो यहां पर मैं भौतिक चला दूंगा। सर आगे ध्यान से समझो, आगे ध्यान से समझो कि एस और यू लगातार आएंगे, तो एस यहां पर आएगा। एस क्या पढ़ाता है? अर्थशास्त्र पढ़ाता है। एस अर्थशास्त्र पढ़ाता है और यू क्या पढ़ाता है? यू को यहां लिखा जाएगा। भौतिक विज्ञान कौन पढ़ाता है इस बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है। वी अंग्रेजी या रसायन नहीं पढ़ाता, ना यहां अंग्रेजी आएगी ना यहां रसायन आएगी, ना यहां अंग्रेजी आएगी ना यहां रसायन आएगी। तो यानी अगर यहां अंग्रेजी नहीं आएगी, रसायन नहीं आएगी, गणित, भौतिक, अर्थशास्त्र, जीव विज्ञान, तो बचा कौन? कौन बच गया सर? कौन सा विषय बच गया? तो सर विषय बच गया भौतिक, रसायन, जीव, अंग्रेजी, गणित। भौतिक, रसायन, भौतिक, रसायन, रसायन आएगा नहीं, अंग्रेजी नहीं आएगा, रसायन नहीं आ सकता और अंग्रेजी नहीं आ सकता, गणित पहले आ चुका है, तो यहां पर आया तुम्हारा भूगोल, तो केवल भूगोल बचा, यानी यहां पर मैं भूगोल लिख सकता हूं, यानी यहां पर मैं भूगोल लिख सकता हूं, यहां भूगोल लिख सकता हूं। और सर अगर अब इन्हें और देखें तो इनके दिन और देख लो, रसायन विज्ञान अंग्रेजी यहां नहीं आ सकता, गणित और भौतिक ये आ गया, अर्थशास्त्र और यहां पर यू आएगा। आगे देखते हैं, एक इसमें स्टेप ना, दरअसल मुझे लग रहा है कि कोई स्टेप ऐसा है जो इसमें मिस है। एक मिनट रुको, बस एक सेकंड, बस एक सेकंड, कोई ना कोई स्टेप इसमें ऐसा है जो मिस है। ये दे रहा है इसमें, ये विषय हो गए। कह रहा है कि शुक्रवार को आर जीव विज्ञान पढ़ाता है, तो शुक्रवार को आर ने जीव विज्ञान पढ़ा दिया, शुक्रवार को आर जीव विज्ञान पढ़ाता है। प्रोफेसर जिस दिन भौतिक विज्ञान पढ़ाते हैं उसके पहले दिन क्यू गणित पढ़ाते हैं, वी रविवार को पढ़ाते हैं, पर वह अंग्रेजी या रसायन शास्त्र नहीं पढ़ाते हैं।
यू जिस दिन पढ़ाते हैं उसके पहले दिन एस अर्थशास्त्र पढ़ाते हैं, मंगलवार को पी भूगोल पढ़ाते हैं, टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाते। ओके, मंगलवार को पी भूगोल पढ़ाते हैं और टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाते हैं। बेटा दो लाइन रह रही है इसमें, इसमें दो लाइन रह रही है। मंगलवार को पी भूगोल पढ़ाते हैं और टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाते हैं। मंगलवार को पी भूगोल पढ़ाते हैं, यहां लिखो मंगलवार को पी भूगोल पढ़ाते हैं, मैं कह रहा था ना दो स्टेप कम है। और यहां पर लिखो टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाते हैं, टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाते हैं, टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाते हैं। अब बिल्कुल सही हो जाएगा पूरा स्टेप। चलो अब पूरा स्टेप हो जाएगा। दो पॉइंट जुड़े हैं, मंगल को पी भूगोल पढ़ाते हैं और टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाते हैं। तो एक बार ध्यान से समझेंगे सभी प्यारे बहन भाई, तो ध्यान से समझेंगे एक बार कि क्वेश्चन क्या है। पूरे ही विषय को मैं पहले हटा देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, पूरा का पूरा ही क्वेश्चन को एक बार देख लेते हैं। तो एक बार क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे कि क्वेश्चन है क्या आखिर अपने आप में। तो ये प्रश्न कह रहा है, अब प्रश्न सबसे पहले कह रहा है शुक्रवार को आर जीव विज्ञान पढ़ाते हैं, तो शुक्रवार को आर से पढ़वा देते हैं और क्या पढ़वा देते हैं, जीव विज्ञान पढ़वा देते हैं, ठीक है। आगे कह रहा है प्रोफेसर जिस दिन भौतिक पढ़ाते हैं उसके पहले दिन क्यों गणित पढ़ाते हैं, तो भौतिक से पहले गणित क्यों पढ़ाते हैं, ठीक है, ये बात भी सही है। आगे क्वेश्चन कह रहा है कि वी रविवार को पढ़ाते हैं किंतु रसायन विज्ञान या अंग्रेजी नहीं पढ़ाते। वी रविवार को पढ़ाते हैं किंतु रसायन विज्ञान या अंग्रेजी नहीं पढ़ाते, वेरी गुड। कह रहा है कि यू जिस दिन पढ़ाते हैं उसके पहले दिन एस अर्थशास्त्र पढ़ाते हैं, तो यू जिस दिन पढ़ाते हैं उसके पहले दिन एस अर्थशास्त्र पढ़ाते हैं। आगे क्वेश्चन कह रहा है कि मंगल को पी भूगोल पढ़ाते हैं, यानी कि मंगलवार को, ये मंगल है, यहां पर पी पढ़ाते हैं और क्या पढ़ाते हैं, भूगोल पढ़ाते हैं। मंगलवार को पी भूगोल पढ़ाते हैं और कह रहा है कि टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाते हैं, तो यहां पर टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाते हैं। तो अब एक बात बताओ, पी आ गया, क्यू आ गया, आर आ गया, एस आ गया, टी यहां आ जाएगा, और टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाते तो शनिवार को अंग्रेजी नहीं चल सकती, इसका मतलब यह है।
शनिवार को अंग्रेजी नहीं चल सकती। इसका मतलब यह है अब क्वेश्चन बहुत आराम से आप लोग कर सकते हो, अब क्वेश्चन को बहुत आराम से आप लोग कर सकते हो। किस हिसाब से कर सकते हो देखो ध्यान से। तो मुझे एक बात बताओ आप लोग, अब सर अंग्रेजी यहां भी नहीं चल सकती, यहां भी नहीं, उसे तो देख लेंगे, लेकिन एक बात बताओ मुझे कि अगर मैं आप लोगों से बोलूं तो ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि क्यों गणित पढ़ाते हैं सोमवार, मंगल, बुध। हाँ तो इन व्यक्तियों के नाम भी तो मैंने अभी ऐसे ही लिख दिए थे, इन व्यक्तियों के नाम भी तो ऐसे ही लिखे हुए पड़े हैं, ठीक है। तो इसने क्या बोला है? इसने बोला है शुक्रवार को आर जीव विज्ञान पढ़ाता है, तो शुक्रवार को आर ने पढ़ाया जीव विज्ञान। आगे क्वेश्चन कह रहा है कि प्रोफेसर जिस दिन ये पढ़ाते हैं उसके क्यों दिवस पर क्यों पढ़ाते हैं, ठीक है। वी रविवार को पढ़ाते हैं, रविवार को कौन पढ़ाते हैं? वी पढ़ाते हैं। और आगे कह रहा है कि यू जिस दिन पढ़ाते हैं उसके पहले दिन एस अर्थशास्त्र पढ़ाते हैं, मंगल को पी भूगोल पढ़ाते हैं, तो मंगलवार को पी से भूगोल पढ़वा देते हैं, ठीक है भाई। और आगे कह रहा है कि टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाते हैं, तो टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाते, इस बात को अलग लिख लो कि टी के बराबर में अंग्रेजी नहीं आएगा, टी के बराबर में अंग्रेजी नहीं आएगा। आ जाओ क्वेश्चन पर, आ जाओ क्वेश्चन पर, कैसे करना है अब। तो मैंने कहा कि भाई गणित और भूगोल लगातार आएंगे, गणित और भौतिक लगातार आएंगे। अब गणित को यहां तो लिख नहीं सकता क्योंकि भौतिक के नीचे स्पेस नहीं है। सर गणित को कहां लिखूं फिर? सर गणित को कहां लिखूं? सर गणित को यहां लिखो और इसके नीचे क्या आ जाएगा? गणित को यहां लिखो और इसके नीचे क्या आ जाएगा? भौतिक आ जाएगा। और अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र और यू भी लगातार ही आएंगे, सही है, अर्थशास्त्र और यू भी लगातार ही आएंगे, तो अर्थशास्त्र और यू को लगातार देख लो। और अंग्रेजी यहां पर नहीं आ सकता, ना ही अंग्रेजी यहां पर आ सकता। गणित के बाद क्या चलेगा? भौतिक चलेगा। तो गणित के बाद भौतिक, यानी यहां पर रसायन और भूगोल, गणित के बाद चलेगा भौतिक। तो गणित को कहाँ लिखूं मैं? गणित के बाद अगर भौतिक चलेगा, गणित को यहां लिखूं तो भी दिक्कत है, क्योंकि गणित को यहां लिख लूंगा तो फिर अर्थशास्त्र और इनकी बात बिगड़ जाएगी। तो गणित को लिख लेता हूं यहां, गणित को लिख लेता हूं यहां, और गणित से नीचे क्या लिख लेता हूं? भौतिक लिख लेता हूं। और भौतिक विज्ञान कौन पढ़ाता है पता नहीं, पर गणित कौन पढ़ाता है? क्यू पढ़ाता है। गणित कौन पढ़ाता है? गणित क्यू पढ़ाता है। ठीक है मेरे भाई। तो अब इन दोनों को अर्थशास्त्र और यू को यहां लिख लेते हैं। तो अर्थशास्त्र यहां आ जाएगा और अर्थशास्त्र से नीचे अर्थशास्त्र कौन पढ़ाता है? एस पढ़ाता है, और यहां पर कौन आएगा? यू आएगा। तो अब ये बन गया P Q R S T, T को यहां लिख दो ऊपर। और ये क्या कह रहा है? अंग्रेजी ना तो यहां आएगा ना यहां आएगा, सही है। अब टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाता है, ये भी तो एक स्टेप था कि टी अंग्रेजी नहीं पढ़ाता है। तो टी अगर अंग्रेजी नहीं पढ़ाता तो इसका मतलब यहां अंग्रेजी नहीं आ सकता, तो अंग्रेजी कहां आएगा? अंग्रेजी यहां आएगा। और यहां पर कौन सा विषय बच गया? भूगोल, अर्थशास्त्र, अंग्रेजी, जीव विज्ञान, गणित, भौतिक विज्ञान। यहां पर बच गया रसायन विज्ञान। यहां पर मैं रसायन विज्ञान लिख सकता हूं। बोलो भाई किस किस का सही है ये? जल्दी से बताओ एक बार किस किस का सही हुआ है, बताओ भाई एक बार जल्दी से किस किस का सही है। अब ये बिल्कुल ठीक है, रसायन विज्ञान टी, पी भूगोल, एस अर्थशास्त्र, यू अंग्रेजी, आर जीव विज्ञान, क्यू गणित और वी भूगोल। बहुत बढ़िया, चलो बहुत सुंदर बेटा। ये जो दो लाइन इसमें थोड़ी सी मिस थी, ये जो दो लाइन मिस थी इस वजह से थोड़ी सी दिक्कत हो गई। और आप जानते हो ये पजल है, अगर एक छोटा सा स्टेप भी गायब हो जाता है तो लगभग लगभग चीजें बिगड़ जाती हैं, ठीक है ना। चलो कोई बात नहीं है, स्क्रीनशॉट ले लो भाई एक बार इसका जल्दी से, सभी प्यारे दोस्त प्यारे भाई बहन, अगर एक बार स्क्रीनशॉट ले लोगे तो ज्यादा, बहुत हार्ड है, बहुत हार्ड नहीं है, दो स्टेप नहीं थे इसमें, इस वजह से थोड़ा हार्ड लगा, ठीक है भाई। चलो चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला सवाल, इसका आंसर दो जल्दी से, क्या होगा? ए वाई परिवार से है, तीन गाड़ी में एक्स वाई जेड, ठीक है, ये थोड़ा बड़ा है, इसे करेंगे। पहले इस सवाल का आंसर दो, पहले इस सवाल का आंसर दो। गाड़ी वाला वो थोड़ा सा बड़ा सवाल है तो अभी उसे करेंगे, लेकिन पहले बेसिक वाला सवाल करेंगे। जल्दी से बताओ भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्या कह रहा है ये? MTJRDWQ 7 मित्र ABC 3 प्रकार से यात्रा कर रहे हैं, ठीक है, तीन कार से, तो यहां पर लिखेंगे तीन प्रकार से, मतलब तीन कार से, क्योंकि प्रत्येक कार बोला है, प्रत्येक कार में कम से कम दो मित्र सवार हैं। कहने का मतलब तीन कार हैं ABC, तो मैंने यहां पर लिखा car number A, car number B और कार नंबर सी। क्वेश्चन को ध्यान से समझो, क्वेश्चन क्या कह रहा है।
ठीक है, तो क्वेश्चन कह रहा है प्रत्येक कार में से कम से कम दो मित्र हैं, यानी प्रत्येक कार में कितने मित्र हैं? कम से कम दो मित्र बैठे हुए हैं। ये तो कम से कम संख्या बता रहा हूं कि प्रत्येक कार में कम से कम दो मित्र बैठे हुए ही हैं। ठीक है भैया, कह रहा है इनमें तीन महिलाएं, यानी जो ये व्यक्ति है ना MTJRDWQ, इनमें से तीन महिलाएं हैं, तीन महिलाएं हैं जो प्रत्येक अलग अलग कार में है। यानी जो महिला है वो प्रत्येक अलग अलग कार में, अर्थात एक कार में एक महिला बैठी हुई है। कह रहा है कि टी केवल, एक बेटा केवल शब्द लग रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है, थोड़ा सा ध्यान देना मेरी बात पे। जो ये शब्द लग रहा है ना केवल, इसका मतलब है टी केवल अपनी सबसे अच्छी महिला दोस्त के साथ कार बी में सवारी करता है। टी केवल अपनी सबसे अच्छी महिला दोस्त के साथ, यानी जो टी है वो केवल अपनी सबसे अच्छी महिला दोस्त के साथ यात्रा कर रहा है। कौन सी गाड़ी में यात्रा कर रहा है? कौन सी गाड़ी में यात्रा कर रहा है? तो ये कार नंबर बी में यात्रा कर रहा है, कार नंबर बी में यात्रा कर रहा है। टी केवल अपनी सबसे अच्छी महिला दोस्त के साथ कार में यात्रा कर रहा है, बी में यात्रा कर रहा है। ठीक है, और जो कार में यात्रा कर रहा है तो इसका मतलब है सबसे अच्छी महिला दोस्त, यहां एक नाम और लिख लेना, दोस्त क्यू के साथ। टी अपनी सबसे अच्छी महिला दोस्त क्यू के साथ, यानी टी की जो दोस्त है उसका नाम क्यू है। तो यहां पर एक छोटी सी यहां क्या लिख लेंगे, टी अपनी सबसे अच्छी महिला दोस्त क्यू के साथ, तो एक नाम और लिख लेंगे क्यू। तो मैंने तीन नाम लिए, बी के में यात्रा कर रहा है तो यानी बी कार में मैंने क्या किया, बी कार में मैंने टी को बिठा दिया, और किसके साथ बिठा दिया, क्यू के साथ। और बेटा बी कार इस समय बिल्कुल फुल हो चुकी है। समझो कैसे, क्योंकि क्वेश्चन ये कह रहा है कि टी केवल, केवल का मतलब है कि केवल इसी के साथ यात्रा कर रहा है, इसका मतलब इसके साथ कोई और बैठा हुआ नहीं है। तो कह रहा है टी केवल अपनी सबसे अच्छी महिला दोस्त क्यू के साथ बी में सवारी कर रहा है। तो टी अपनी महिला दोस्त क्यू, तो क्यू महिला है तो माइनस हो गई, और टी कौन हो गया, प्लस हो गया। बेटा बी कार फुल हो चुकी है, बी कार में अब कोई भी स्पेस नहीं है, क्योंकि बी कार में ये कह रहा है कि टी अपनी सबसे अच्छी महिला दोस्त क्यू के साथ बी में यात्रा कर रहा है, केवल बी में है ना, इसके साथ कोई और नहीं है। तो बी कार फुल हो गई है। अब ध्यान रखना इसमें कोई और नहीं आएगा, मैं कहूं तो इन दोनों को अब इसमें कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा। ठीक है भाई, क्वेश्चन कह रहा है कि एम कार ए में यात्रा करता है, तो एम को कार ए में यात्रा करवा दो। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। कह रहा है डी तथा डब्ल्यू कार सी में यात्रा नहीं करते हैं। कह रहा है डी और डब्ल्यू कार सी में यात्रा नहीं करते हैं। मैंने अभी अभी आपको बताया था, मैंने कहा था कि डी और डब्ल्यू कार सी में यात्रा नहीं करते हैं। भाई कार नंबर बी तो पहले ही फुल हो चुकी थी, कार नंबर बी तो पहले ही फुल हो चुकी थी, और डी और डब्ल्यू सी में भी यात्रा नहीं कर रहे, और बी पहले ही फुल है, तो डी और डब्ल्यू कहां जाएंगे सर? सर ए में ही तो जाएंगे। सर डी और डब्ल्यू कहां जाएंगे? सर ए में ही तो जाएंगे। आगे देखो क्या आगे क्वेश्चन कह रहा है, जे महिला नहीं है, तो जे, अच्छा एक और बात बताओ कि 3 इसमें आ गए, 2 इसमें, तो 2 अब नीचे वाली में आएंगे क्योंकि कम से कम 2 व्यक्ति बिठाना आवश्यक है। तो M D W T Q कौन आ गए? M D W T Q, R और जे तो बच गए, तो आर और जे बच गए, तो आर और जे को मैं यहां लिख दूंगा। और क्वेश्चन ये कह रहा है कि जे महिला नहीं है, और जे महिला नहीं है तो बच्चे पुरुष होगा, और आर कौन हो जाएगी फिर? महिला हो जाएगी। आर कौन हो जाएगी फिर? महिला हो जाएगी। बात आ रही समझ में? क्योंकि एक गाड़ी में एक महिला बैठी है, इस बात को समझो। और क्वेश्चन में आगे क्या कह रहा है? कह रहा है कि जबकि डब्लू महिला है, तो ये जो डब्लू है ना, ये जो डब्लू है ये महिला यानी कि माइनस है, और ये दोनों कौन हो गए? ये दोनों प्लस हो गए। अब क्वेश्चन खत्म हो चुका है, आपसे कुछ भी पूछ सकता है कौन कौन महिलाएं हैं। आपसे पूछ ले कि भाई बताओ कार नंबर ए में कौन कौन यात्रा कर रहा है। आपसे पूछे कि कार नंबर ए में कौन कौन यात्रा कर रहा है, तो एम, डी और डब्ल्यू कर रहा है। आपसे पूछे कार नंबर बी में कौन कौन यात्रा कर रहा है, तो भैया टी और क्यू यात्रा कर रहा है। पूछे कि सी में कौन कौन यात्रा कर रहा है, तो आर और जे यात्रा कर रहा है। अगर आपसे पूछे कि कार ए में महिला जो बैठी है उसका नाम क्या है, तो डब्ल्यू है। आपसे पूछे इस ग्रुप में कौन कौन 3 महिलाएं हैं, तो मैं कहूंगा डब्ल्यू महिला है, क्यू महिला है और आर महिला है। इस तरीके से आप बहुत आसानी से, बहुत बेहतरीन तरीके से अपने क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हैं। सही है। जैसे यहां पर क्वेश्चन पूछे भी गए हैं कि जे किस कार में यात्रा कर रहा है। जैसे कह रहा है जे किस कार में यात्रा कर रहा है, तो जे कहाँ है? ये रहा। किस में कर रहा है? ये सी कार में यात्रा कर रहा है। बेटा इसका मतलब ये सी कार में यात्रा कर रहा है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आगे समझो, जैसे कि क्या कह रहा है, कह रहा है कि तीन मित्र किस कार में यात्रा कर रहे हैं। एक बच्चा कह रहा है जी एक घंटे में एक सवाल हुआ है। बेटा एक घंटे में एक ही सवाल हुआ है, अभी क्लास में अभी आए हो क्या तुम? मेरे दोस्त एक घंटे में एक ही सवाल हुआ है। मेरे दोस्त ऐसा है ये क्वेश्चन, इसमें तो कोई डाउट है नहीं कि एक घंटे में 3-4 ही हो पाते हैं। तुम अगर मुझसे ये उम्मीद कर रहे हो कि भैया एक घंटा में इनमें 25-30 क्वेश्चन करवा जाऊं, तो फिर तुम मत करो ऐसी उम्मीद। पजल है, इसमें टाइम लगता ही है, लेकिन बेटा इतना भी ना है कि यार एक घंटा में एक ही हुआ है, ऐसा भी मत कह यार, तुम तो बिल्कुल ही हद कर दी। क्यों भैया? <laughs> यूं करा जी एक हुआ है बेटा, 4-5 सवाल हो गए और एक क्वेश्चन से रिलेटेड 4-5 ही आएंगे अगर यहाँ से पेपर में आया तो, ठीक है ना। लेकिन आप लोगों के ना थोड़ा थोड़ा सा आज मुझे हौसलों को देखकर ऐसे लग रहा है कि जैसे आप बिल्कुल टूट गए हों कि भैया आप इस टॉपिक को करा रहे हैं, इसमें बड़े बड़े सवाल हैं। मेरे दोस्त आप CGL की तैयारी कर रहे हैं तो इतनी जल्दी ऐसे हिम्मत हार सकते हो? ये तो बहुत, अभी तो मैंने सोचा था कल थोड़ा हाई लेवल कराऊंगा इसका, तो मुझे तो ऐसा लग रहा है कि अब तो उसे मुझे ऐसा लगा कल टॉपिक ही बदलना पड़ेगा, क्योंकि आप लोग तो मुझे लग रहा है कि इसे आगे पढ़ने के मन में ही नहीं हो। बच्चे कुछ भी चीजें व्यक्ति के हौसलों से बड़ी नहीं होती हैं। ये जो टॉपिक है ये तो मैं यूपी पुलिस के बैच में भी पढ़ाया है तो भी बच्चे बहुत खुश हैं, है ना। मतलब उन्हें लगा कि हाँ भैया हमें पढ़ना चाहिए, हमें सीखना चाहिए। और अगर आप इस तरीके से हिम्मत हार जाओगे कि भैया ये तो हमें टफ लग रहा है ये, अरे भैया कुछ भी टफ नहीं होता है। बस ये है कि व्यक्ति मतलब कुल मिला के बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया साहब, चलो तो बेहतरीन तरीके से मेहनत करते रहो, ठीक है ना। तो मतलब कुल मिला के एक बार में नहीं सीखते पर एक दिन सीखते हैं। जैसे लोकेश सर कहते हैं ना, आपके जो अंग्रेजी गुरु हैं, इंग्लिश टीचर हैं आपके जो लोकेश सर हैं, वो क्या कहते हैं जब उनसे बच्चा कहता है, मेरठ मीटअप में किसी बच्चे ने उनसे पूछा था कि सर इंग्लिश एक साथ क्यों नहीं आती हमको, उन्होंने कहा था भाई जब छोटे बच्चे थे तो पानी के लिए भी ऐसे नहीं कहा था कि भाई मम्मी मुझे पानी ला के दो, बस ऐसे ही कहा था पानी। मतलब शब्दों को ना धीरे धीरे सीखते हैं, धीरे धीरे सीखते हैं। तो लोकेश सर ने क्या कहा वहां से, क्या कहना चाह रहे थे वो? कहना चाह रहे थे लोकेश सर, जब किसी बच्चे ने पूछा था सर इंग्लिश कैसे सीखें, इंग्लिश नहीं आती है सर, तो इसका मतलब यह है कि उनका कहने का मतलब था कि भाई हम लोग जिस चीज को मतलब नहीं सीखते ना उसे धीरे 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 करके सीखते हैं। बचपन से तो हमको हिंदी भी नहीं आती थी, हमको बोलना ही नहीं आता था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है हम उसे कभी भी नहीं सीख पाएंगे, ठीक है ना, सीख पाएंगे। मेरे तुरंत बाद लोकेश सर तैयार हैं आप लोगों की क्लास लेने के लिए। बाकी प्यारे दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।